नमस्कार, भूगोल का आज पांचवा अध्याय हम देखते हैं जिसमें हम विश्व के या पृथ्वी के विभिन्न डोमेन्स के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। तो मूलभूत रूप में हम तीन प्रमुख डोमेन समझ सकते हैं, जिसको हम जलमंडल, वायुमंडल और स्थलमंडल समझते हैं। अगर अंग्रेजी में बात की जाए तो हम इसको बोल सकते हैं हाइड्रोस्फीयर, एटमॉस्फेयर और लिथोस्फीयर। और इन तीनों के मिलने से जो बीच का हिस्सा आप यहाँ पर देख सकते हैं वो बनता है जिसको हम जैव मंडल कहते हैं या बायोस्फीयर कहते हैं। अब जैव मंडल की विशेषता ये है कि जहाँ पर भी आपको चाहिए कि जैविक संरचनाएं पाई जाएं वहाँ पर आपको जल, वायु और स्थल तीनों का कॉम्बिनेशन चाहिए, या इन तीनों के बिना आप वहाँ पर जीव या जैविक संरचनाओं की कल्पना नहीं कर सकते हैं। तो अब हम एक एक करके इन तीनों संरचनाओं को समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले अगर हम जल संरचना या जैव मंडल, जल मंडल की बात करें तो पृथ्वी का लगभग तीन चौथाई हिस्सा जो है वो जैव जलमंडल है, जहाँ पर मुख्यतः पानी देखा गया है। अब ये पानी जो मुख्यतः पाया गया है ये आपका समुद्रों में पाया गया है। तो चार प्रमुख हम समुद्र की बात करते हैं और उसके बाद एक और क्लासिफिकेशन है जिसमें पांचवा समुद्र आया है। तो ये जो पूरा समुद्र आसपास देख सकते हैं आप, ये प्रशांत महासागर है। अमेरिका और अफ्रीका यूरोप के बीच में जो आ, सागर चलता है या जो समुद्र चलता है उसको अटलांटिक ओशन कहा गया है। भारत के नीचे हिंद महासागर है, ऊपर की तरफ आपका आर्कटिक ओशन देखा गया है और सबसे नीचे आपका जो बाद में डिस्कवर हुआ है जिसको सदर्न ओशन कहा गया है। जो भारत के नीचे हिंद महासागर है उसका मुख्य कारण, उसका मुख्य कार्य भारत में जो मानसून के परिवर्तन आते हैं उसको गवर्न करना है। तो मानसून की जो गतिविधियां होती हैं वो मुख्यतः आप हिंद महासागर से देख सकते हैं। अटलांटिक जो आपका महासागर है इसमें नॉर्थ अमेरिका के काफ़ी सारे बिजी पोर्ट्स देखे गए हैं जो कि इस क्षेत्र में पाए गए हैं। और जो प्रशांत महासागर आप दोनों तरफ देख सकते हैं नक्शे में, इस प्रशांत महासागर में मुख्यतः हम ये बोलते हैं कि यहाँ पर रिंग ऑफ फायर है। रिंग ऑफ फायर वो क्षेत्र है जो कि ज्वालामुखी और भूकंप की गतिविधियों के लिए बहुत ही संवेदनशील है। तो यहाँ पर मुख्यतः जो भी आइलैंड्स पाए गए हैं, जो भी एरियाज पाए गए हैं, वहाँ पर काफ़ी तीव्र गतिविधियों में आप ज्वालामुखी की घटनाएं देख सकते हैं या भूकंप की घटनाएं देख सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका जलमंडल। अगला हम आते हैं स्थल मंडल पे। तो जब हम स्थल मंडल की बात करते हैं तो पूरे विश्व को हम सात महाद्वीपों में विभाजित करते हैं। जो सबसे नीचे है, सबसे आसान से शुरू करते हैं, तो जो सबसे नीचे है वो है अंटार्कटिका, जो कि मुख्यतः बर्फ से घिरा रहता है। और यहाँ पर ये हाल ही में न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि यहाँ पर अंटार्कटिका के ऊपर आपको ओजोन छिद्र देखा गया है और ये ओजोन छिद्र वो छिद्र है जहाँ से पराबैंगनी या अल्ट्रावायलेट रेज पृथ्वी में आती हैं। दूसरा है आपका ओशियाना का क्षेत्र, जिसमें ऑस्ट्रेलिया के साथ बहुत सारे छोटे छोटे आइलैंड कॉन्टिनेंट्स आते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया जो है वो एक अकेली ऐसी जगह है जिसको आइलैंड कॉन्टिनेंट कहा गया है, या ऐसा महाद्वीप जो चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। तो ये आपका हो गया ऑस्ट्रेलिया। अगर हम सबसे बड़े प्रायद्वीप या महाद्वीप की बात करें तो वो आपका एशिया है। एशिया और यूरोप जब एक साथ हम बोलते हैं तो उसको यूरेशिया कहा जाता है। यूरोप की जो पश्चिम की कोस्ट लाइन है वो पूरी इंडेंटेड है या जिगजैग है, वो मुख्यतः फिशिंग एक्टिविटीज़ के लिए और पोर्ट्स के लिए प्रसिद्ध है। इसी तरीके से हम बात करते हैं अफ्रीका की। अफ्रीका आपका दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। अफ्रीका वो क्षेत्र है जहाँ से तीनों रेखाएं निकलती हैं, तो आपकी भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और इक्वेटर, तीनों रेखाएं आपके अफ्रीका के क्षेत्र से निकलती हैं और इसीलिए ये एक बहुत ही यूनिक महाद्वीप बनता है। यहाँ पर उत्तरी क्षेत्र में और दक्षिण के कुछ क्षेत्रों में आप रेगिस्तानी क्षेत्र देखेंगे। जो मध्य का क्षेत्र है वहाँ पर आप इक्वेटोरियल फॉरेस्ट देखेंगे। तो ये अफ्रीका में आपको काफ़ी विविधताएं पाई जाएंगी या आपको काफ़ी विविधताएं मिलेंगी। नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को मिला के आपका अमेरिकन कॉन्टिनेंट बनता है और ये तीसरा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट माना गया है। नॉर्थ अमेरिका अगर माना जाए तो आपका जो है थर्ड लार्जेस्ट कॉन्टिनेंट है जो कि माना गया है और इस पूरे को द अमेरिकास कहा गया है। तो North America, Central America, South America, Central America और साउथ अमेरिका को एक साथ जोड़ के जो है सदर्न पोर्शन की तरह भी माना गया है। पर हम अभी जब क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, सात महा प्रायद्वीपों की महाद्वीपों की बात करते हैं, तो उसमें नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को हम अलग मानते हैं। तो ये एक हो गया आपका नॉर्थ अमेरिका जिस जो तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप माना गया है। इसी तरीके से आपका ये हो गया आपके प्रमुख जो कॉन्टिनेंट्स हैं, जो महाद्वीप हैं। अब अगला चलते हैं हम वायुमंडल पे। जब हम वायुमंडल की बात करते हैं तो वायुमंडल में मुख्यतः हम नाइट्रोजन देखते हैं जो कि 78% माना गया है, 21% ऑक्सीजन है, लगभग 0.9% आर्गन है और 0.03% हम कार्बन डाइऑक्साइड मानते हैं। नाइट्रोजन जो है वो मुख्यतः मुख्यतः ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। तो हमारे शरीर में भी प्रोटीन में जो अमीनो एसिड्स होते हैं वो मुख्यतः नाइट्रोजन के बने होते हैं। इसी तरीके से ऑक्सीजन जो है आपकी जैविक गतिविधियों के लिए, रेस्पिरेशन के लिए, श्वसन प्रक्रियाओं के लिए और जीवित रहने के लिए ज़रूरी है। कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो मुख्यतः गर्म रखने के लिए पर्यावरण को ज़रूरी है। पर इसी कार्बन डाइऑक्साइड की अगर मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है तो हम बोलते हैं कि ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट डेवलप हो रहा है, जिससे ग्लोबल वार्मिंग को भी बढ़ावा मिल सकता है। तो ये सब एक संतुलित मात्राओं में पर्यावरण में होना चाहिए, जो कि बहुत ज़रूरी है। इसी तरीके से हम यहाँ पर बात करते हैं कि पर्यावरण में अलग-अलग लेयर्स होती हैं। जो सबसे नीचे की लेयर है जिसमें हम जीवित रहते हैं उसको ट्रोपोस्फियर कहा गया है। उसके ऊपर स्ट्रेटोस्फियर होता है जहाँ पर ओजोन पाया गया है। उसके ऊपर मीजोस्फियर, थर्मोस्फियर और फिर एग्जॉस्फियर की लेयर्स देखी गई हैं। तो ये आपकी कुछ प्रमुख लेयर्स हो गई। और एक और महत्वपूर्ण चीज़ जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे वो है Isthmus और स्ट्रेट। Isthmus वो हिस्सा है जो दो लैंड मास को जोड़ता है, जैसे आपका पनामा Isthmus हो गया। तो ये पनामा Isthmus जो है आपके नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को जोड़ता है, तो उस टुकड़े को हम Isthmus बोलते हैं। दूसरी तरफ स्ट्रेट होता है, जैसे बेयरिंग, बेरिंग स्ट्रेट है, पाल्क स्ट्रेट है। पाल्क स्ट्रेट आपका वो स्ट्रेट वो होता है जो दो महाद्वीपों को जोड़ता है या दो महासागर को जोड़ता है। तो यहाँ पर हिंद महासागर में आपका इंडियन ओशन और बे ऑफ बंगाल दो समुद्रों को जो जोड़ रहा है वो आपका पाल्क स्ट्रेट है। इसी तरीके से बेरिंग स्ट्रेट है जो आपके आर्कटिक और आपके पैसिफिक को जोड़ने का कार्य करता है। तो स्ट्रेट जो होता है वो हमेशा दो वाटर बॉडीज़ को जोड़ता है, जो Isthmus है वो दो लैंड बॉडीज़ को जोड़ने का कार्य करता है। तो ये एक बहुत ही प्रारंभिक कक्षा थी जिसमें हमने विश्व में जो प्रमुख डोमेन्स हैं, जो जैव मंडल है उसकी संरचना कैसे होती है उसके बारे में समझा। आगे की कक्षाओं में हम भूगोल को और डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे, तो आप चैनल पर बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।